नमस्कार दोस्तों, namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में बताने जा रहे हैं कि Bihar intermediate परीक्षा का प्रोग्राम जारी हो चुका है, जो 2022 में होने वाला है एग्जाम। तो आज की वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि किस तिथि को कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम पेपर का कटिंग लिए हुए हैं और इसमें दो टाइमिंग दिया गया है। जो प्रथम पाली होगा वो सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर के पौने एक बजे तक होगा। वहीं दूसरी जो पाली होगी वह पौने दो बजे से लेकर के शाम को पाँच बजे तक होगा। तो इसमें इंटर परीक्षा एक फरवरी से लेकर के चौदह फरवरी के बीच होगा। इसमें एक फरवरी को प्रथम पाली में गणित होगा तो द्वितीय पाली में हिंदी। वहीं दो फरवरी को भौतिकी होगा यानी फिजिक्स, तो द्वितीय पाली में अंग्रेजी होगा। वहीं तीन फरवरी को प्रथम पाली में रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री होगा, तो द्वितीय पाली में भूगोल यानी ज्योग्राफी और कृषि यानी एग्रीकल्चर का होगा। वहीं चार फरवरी को प्रथम पाली में अंग्रेजी होगा यानी इंग्लिश, तो वहीं द्वितीय पाली में इतिहास और ट्रेड वन होगा यानी हिस्ट्री और ट्रेड वन। वहीं पाँच फरवरी को जीव विज्ञान होगा प्रथम पाली में यानी बायोलॉजी, तो वहीं द्वितीय पाली में राजनीतिक शास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस और बिजनेस स्टडीज होगा। वहीं आठ फरवरी को प्रथम पाली में हिंदी होगा, तो द्वितीय पाली में अर्थशास्त्र का एग्जाम होगा। वहीं नौ फरवरी को प्रथम पाली में भाषा का एग्जाम होगा, तो द्वितीय पाली में मनोविज्ञान की। वहीं दस फरवरी को प्रथम पाली में म्यूजिक होगा, तो द्वितीय पाली में गृह विज्ञान और ट्रेड दो का एग्जाम होगा। जबकि ग्यारह फरवरी को प्रथम पाली में समाजशास्त्र, तो द्वितीय पाली में एनआरबी का एग्जाम होगा यानी नॉन हिंदी का। वहीं बारह फरवरी को प्रथम पाली में अकाउंटेंसी दर्शन शास्त्र, तो द्वितीय पाली में एमबी का एग्जाम होगा। अंत में चौदह फरवरी को प्रथम पाली में अतिरिक्त विषय कला का होगा, तो वहीं द्वितीय पाली में अतिरिक्त विषय वोकेशनल कोर्स का होगा। यानी जो अतिरिक्त विषय लिए होंगे यानी एक्स्ट्रा विषय, उनको चौदह फरवरी को एग्जाम में शामिल होना होगा। बाकी सबका बारह फरवरी तक एग्जाम समाप्त हो जाएगा। तो इस तरीका से आपका Intermediate का परीक्षा प्रोग्राम यानी रूटीन रहा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।